बाबा साब अमबेड कर ने एक ही बात कही थी अगर अपने समाज को हमें पिछडे पन से हटाना है अगर अपने समाज की गरीबी दूर करनी है अगर अपने समाज को बराबरी का हक दिलाना है तो एक ही चीज कर सकती है अच्छी शिक्षा बाबा साब अमबेड कर इतने परिवार में पैदा हुए उन्होंने बहुत जंगर्श किया उनके पास पढ़ने के लिए पैसे नहीं थे उन्होंने 64 विश्यूट मास्टर्स की डिगरी ली, एम्मे की डिगरी, 64 विश्यू में, उन्होंने दो डॉक्टर की डिगरी ली और फिर उन्होंने हमारे देश का सम्भिधान दिखा, बाबा साब ने जो सपना देखा था, कि इस देश के एक एक बच्चे को अच्छी से अच्छी शिक् खाई है, बाबा सफदा सपना में पुरा करें, बाबा तेरा सपना दुरा, केच्छी बाई करेगा है, आज पंजाब के कोने कोने से, पंजाब के कोने कोने से आई हुए पंजाब के कोने कोने से आई हुए, सभी भाईों, बहनों, माताओं, बुजर्गों, बच्चों, आप सब लोगों को मेरा नमस्कार, सबको मेरा प्रणाम, सतस्रियक आल दोस्तों आज की ये सभा बहुत बहुत महत्वपून इंपॉर्टेंट सभा है आज पंजाब के पूरे एसी भाईचारे के साथ मैं दिल से दो बात करना चाहता हूँ मुझे लगता है आजादी के बाद से आज तक 75 साल में सारी पार्टियों ने सारे नेताओं ने एसी भाईचारे का केवल इस्तिमाल किया और जान बूज के एसी भाईचारे के लोगों को पिछडा रखा गया गरीब रखा गया मैं बताता हूँ कैसे बाबा साब अमबेडकर ने एक बात कही थी बाबा साब अमबेडकर इतने गरीब परिवार में पैदा हुए उन्होंने बहुत संघर्ष किया उनके पास पढ़ने के लिए पैसे नहीं थे पूरे समाज के साथ उन्होंने संघर्ष किया उन्होंने 64 64 64 मास्टर्स की डिगरी लिए में की डिगरी 64 विश्यों में आप में से कई सारे लोग पढ़े लिखे हैं एक में की डिगरी लेने में नानियाद आ जती है है कि नहीं है उन्होंने 64 सब्जेक्स में 64 विश्यों में में की डिगरी ली उन्होंने दो डॉक्टर की डिगरी ली पूरे देश में अकेले पहले डॉक्टरेट थे एक उन्होंने इंग्लेंड से डॉक्टरेट की डिगरी लिएक अमरीका से डॉक्टरेट की डिगरी लिए और फिर उन्होंने हमारे देश का संविधान लिखा बाबा साब अमबेड करने एक ही बात कही थी अगर अपने समाज को हमें पिछडे पन से हटाना है अगर अपने समाज की गरीभी दूर करनी है अगर अपने समाज को बराबरी का हक देलाना है तो एक ही चीज कर सकती है अच्छी शिक्षा अच्छी शिक्षा अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दो अगर हमारे बच्चे पढ़ लिग गए तो सारे समाज के साथ बराबरी का हक लेंगे गरीबी दूर होगी और सारे सब के साथ हम आगे बढ़ेंगे सतर साल में पच्छतर साल में इन पार्टियों ने और इन नेताओं ने मिलके सरकारी स्कूलों का बेड़ा गर्क कर दिया है जान बूझ के बेड़ा गर्क किया इन्हों ने क्योंकि सरकारी स्कूलों के अंदर गरीबों के बच्चे पढ़ते हैं S.C. भाहिचारे के बच्चे पढ़ते हैं दलितों के बच्चे पढ़ते हैं कुछले लोगों के बच्चे पढ़ते हैं। इन्होंने जान बूछ के सरकारी स्कूलों को खराब रखा ताकि ये वर्ग कभी भी आगे न बढ़ सके. ये वर्ग कभी भी अपना बराबरी का हक लेने के लिए खड़ा ना हो सके. इन्होंने जान बूच के पिछड़ा रख था दिल्ली में जब हमारी सरकार बनी सरकारी स्कूलों का बुरा हाल था जो भी भगवंतमान कह रहे थे जैसे पंजाब में सरकारी स्कूलों का बुरा हाल है आज पंजाब के सरकारी स्कूलों में कई स्कूल ऐसे हैं इसमें एक भी टीचर नहीं है, सात्वी क्लास तक के स्कूल हैं, एक भी टीचर नहीं है, सात्वी क्लास तक के स्कूल हैं, एक टीचर है, सातों क्लासों के लिए एक टीचर है, कैसे पढ़ाएगा हो, स्कूलों का इतना बुरा हाल है, शिक्षा का इतना बुरा हाल है पंजाब बनने हैं इस साल हमारे बोर्ड के पेपरों में सरकारी स्कूलों के नतीजे 99.7% 99.7% नतीजे आए हैं प्राइवेट स्कूल से बहुत ज़्याद अच्छे आज इस साल धाई लाख बच्चों ने प्राइवेट स्कूलों से नाम कटवा के सरकारी स्कूल में भरती करवाया आज दिल्ली के रिक्षे वाले का बच्चा डॉक्टर बन रहा है आज दिल्ली के मजदूर का बच्चा इंजीनियर बन रहा है एड़ोकेट बन रहा है गरीबों के बच्चे दलितों के बच्चे ऐसी भाईचारे के बच्चे आज डाक्टर इंजीनियर और बाबा साब हम बेड़ करके सपने को पूरा कर रहे हैं वही अपने को पंजाब के अंदर करना है दिल्ली के अंदर हमने एक स्कीम चालू की है हम सब को पता है कि अगर इंजीनियरिंग करनी हो डाक्टरी करनी हो बैंकिंग के पेपर देने हो रेलवे के पेपर देने हो आईस के पेपर देने हो तो कोचिंग करनी पढ़ती है करनी पढ़ती है कि नहीं करनी पढ़ती कोचिंग बहुत महेंगी है एक एक कोचिंग करने के लिए 4-4 लाख रूपे, 5-5 लाख रूपे लगते हैं डॉक्टरी के एक्जाम में बैठो, कोचिंग करने के लिए 4 लाख रूपे लगते हैं IIT के Engineering के पेपर में दो, IIS के पेपर में बेठो, पांच लाक रुपे लगते हैं कोचिंग के, गरीब आदमी के पास तो पैसे नहीं है, तो दिल्ली सरकार ने एक स्कीम बनाई है, जैभीम योजना, हमने ये कहा है, कि SC भाईचारे का कोई भी बच्चा, अगर कोचिंग करना चाता है, आप admission लेलो, सारा सरकार, खर्चा सारा सरकार देती है, इस स्कीम के तहत में आपको बता नहीं सकता, कितने बच्चों का Engineering College में admission हो गया, कितने बच्चों का Medical College में admission हो गया, कितने बच्चे वकील बन गए, कितने बच्चों का Railway में, IS में admission हो गया, फिर हमने एक स् बाबा साब अमबेड कर जब इंग्लेंड गए अपनी डॉक्टरेट करने के लिए उनको पढ़ाई बीच में छोड़ का नहीं पड़े उनकी अज पैसा खतम हो गया जितना पैसा लेके गए थे वो खतम हो गया फिर वापस आये हम भारता के थोड़ा काम किया काम करके पैसा बचाया फिर दूबारा कए अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए हमने का आज की डेट में हमारे ऐसी भायचारे के बच्चे को पैसे की कमी नहीं होनी झा Hayır हमने यह स्कीम बनाई है ऐसी भाईचारे का कोई भी बच्चा अगर ग्रेजुएशन करने के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन करने के लिए विदेश जाना चाता है उसका सारा खचा दिदली सरकार देती है पंजाब में ऐसा होना चाहिए कि निहोना चाहिए? जोर से बताओ, पंजाब में ऐसा होना चाहिए? अभी मैंने कुछ दिन पहले बोला, मैंने का कि पंजाब में हमारी सरकार आई तो हम स्कूल अच्छे करेंगे परगट सिंग जी की मैं बहुत इज़त करता हूँ हमारे देश के बहुत बड़े होकी के खिलाडी थे, कैप्टन थे चन्नी साब की मैं इज़त करता हूँ लेकिन उन दोनों ने खड़े होके का कि पंजाब के स्कूलों को सुधारने की जरूरत नहीं है पंजाब के स्कूल देश में नमबर बने है मैं आपसे पूछना चाता हूँ क्या पंजाब के स्कूल देश में नमबर बने है इसका मतलब इसका मतलब उन लोगों को आपके स्कूल सुधारने की कोई मनशा नहीं है वो स्कूल आपके ऐसे ही रखेंगे अगर आपने कॉंग्रेस को वोट दे दिया तो ये स्कूल ऐसे के ऐसे रहेंगे स्कूल नहीं सुधरने वाले गरीबों के और ऐसी भाइचारे के बच्चे ऐसे ही गंदी शिक्षा पाते रहेंगे इनकी मनशा नहीं है इनके इरादे खराब है जैसे 75 साल के अंदर इन्होंने हमारे बच्चों को पिछड़ा रखा जैसे 75 साल के अंदर इन्होंने हमें अन्पड रखा ऐसे ही आगया आने वाले पांच साल के अंदर भी इनकी मनशा यही है चन्निसा ehkä के और पर्गड सिंग्य की कि S.C. भाईचारे के बच्चे को ऐसे गरीब और पिछड़ा रखेंगे अनपड़ रखेंगे अगर अच्छी शिक्षा देनी है तो बदल दो सरकार अगर अच्छी शिक्षा देनी है तो पलड़ दो सरकार और ले आओ बदलाओ आम आदमी पार्टी को वोग दे फिर से धोखा हो रहा है S.C. भाईचारे के साथ पंजाब में फिर से धोखा हो रहा है पिछली बार कैप्टेन साहिव ने कार्ड जारी कर दिया बोला मेरी सरकार बनिया तो ये कार्ड ले आना मैं नौकरी दूँगा पान साल हो गए उन्होंने नौकरी नी दी आज भी लोग कार्ड लेके घुम रहे हैं और इन्होंने चन्नी साहब ने आने के बाद पांच-पांच मरले के प्लॉट के फॉर्म भरवा दिये हैं बता रहे हैं लाखों लोगों ने फॉर्म भरे हैं लाखों लोगों ने एक भी आदमी को प्लॉट नहीं मिला भी तक पूरे पंजाब म पर दूब के गए उन्हों ने झूते रोज़िकार के काड़ दिये अब चन्नीस अब जूते पांच मरले के फॉर्म दे रहे हैं मैं चन्नी साब को कहना चाहता हूँ या तो चुनाव के पहले पांच मरले के प्लॉट तुम दे दो ये तो चुनाव के बाद हमारी सरकार ये सारे प्लॉट अभी जैसे भगवन तुमान कह रहे थे चार उत्रफ होडिंग लगी पड़ी ये 36,000 पक्के कर दिये 36,000 पक्के कर मैंने कर चन्नी साब तो पक्य कर दि कहते तेछ नहीं करे लगी पक्के कर दिये 3 विर, पक्का कर दिये 27,000 पक्के कर दिये 36,000 साब किसी को पक्का नहीं करा जूट बोल रहे हैं जूट बोल रहे हैं जूट बोल रहे हैं जूट में मत आ जा ना इस बार फिर से जूट में मत आ जा आम आदमी पार्टी है केली पार्टी है जो ऐसी भाईचारे के साथ कंदे से कंदा मिला के चल रही है इस बार करोना के टाइम पे करोना के टाइम पे कई सारे हमारे करोना पे काम करने वाले करमचारियों की करोना की वज़े से मौत हो गए हमारे दो सफाई करमचारी एसी भायचारे के दो सफाई करमचारी अस्पताल में उनकी ड्यूटी लगी हुई थी अस्पताल में ड्यूटी करते वे उनकी करोना हो गया उनको उनकी मौत हो गई दोनों सफाई करमचारियों को एक करोड रुपए में अपने हाथ से देखे आया उनके भाजाते मेरे को यह बता दो पूरे देश में पूरे देश में एक भी सरकार S.E.O. जिसने अपने S.E. भाइचारे के लोगों को को करोना की मौत की वजए से एक करोड रुपे दिया आहूँ किसी सरकार नहीं अगर वो यह न खरता हूँ और पूरे पंजाब ये टीवी चैनल वाले दिखा रहे होंगे पूरे पंजब में में मैं चैलेंज करता हूँ दिल्ली में किसी से भी ऐसी भाइचारे की किसी भी आदमी से बात कर लेना अगर वो ये ना कहें कि केजरीवाल हमारा बड़ा भाई है हमारे घर का परिवार का बेटा है तो मिरे को वोट मत देना पर जाते हैं आज पूरे दिल्ली के अंदर एक-एक एसी भाइचारे का एक-एक परिवार मिरे को अपना बेटा मानता है एक-एक परिवार मिरे को बड़ा भाई मानता है उनके साथ खड़ा हूँ मैं तो आज एसी भाइचारे के लिए पांच गारंटी में लिखे आया हूँ पहली चीश, पंजाब के ऐसी भायचारे के एक-एक बच्चे को अच्छी से अच्छी शांदार और फर्स्ट क्लास फ्री में शिक्षा देने की जिम्मेदारी हमारी दूसरी गारंटी और यह सब हम दिल्ली में करके आया हैं उसके बाद क्यारों मैं दूसरी गारंटी अगर ऐसी भायचारे का कोई भी बच्चा कोचिंग लेना चाहेगा जो जैसे दिली में खराच रहा चाहिए, इंजीनियरिंग की कोचिंग चाहिए, मेडिकल की कोचिंग चाहिए, रेलवे की कोचिंग चाहिए, इसकी कोचिंग किसी भी पेपर के लिए कोचिंग लेना चाहेगा कोई भी बच्चा ग्राइजूएशन करने के लिए विदेश जाना चाहेगा उसका सारा खर्णा पंजाब सरकार देगे चौथी गारंटी आपके परिवार में कोई भी बिमार होगा चाहे छोटी बिमारी हो, चाहे बड़ी बिमारी हो, चाहे बुखार हो, चाहे कैंसर हो, चाहे बड़े से बड़े ऑपरेशन करना हो, सारा खर्चा आपके परिवार के किसी भी सदसे को कोई भी बिमारी होगी, अच्छे से अच्छा हिलाज कराएंगे, सारा खर्चा पंजाब सरकार लगाई तो के एक एक बच्चे को अच्छी से अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए मुझे बेहद दुख है कि 75 साल हो गए अजादी के हम ये सपना पूरा नहीं कर पाए मैंने ये कसम खाई है बाबा साथ सपना मैं पूरा करूँ आ बाबा तेरा सपना धुरा केज़रे बाई करेगा पूरा चन्नी साब ऐसी भाहिचारे से आते हैं रविदा समाच से आते हैं इसलिए वो कह रहे हैं चारों तरफ जा जाके कि सारे ऐसी भाहिचारे के लोग मेरे को वोड़ दो मैं सब को कहना चाहता हूँ मैं ऐसी भाहिचारे से नहीं आता लिगे मैं आपके परिबार से आता हूँ कल को अगर आपके घर में कोई बिमार होगा तो आपका बेटा का बनके मैं आपका इलाज कराऊँगा कल को अगर आपका बेटा I.S. अफसर बनना चाहेगा तो मैं और आप मिलके उसको I.S. अफसर बनाएंगे कल को अगर आपके बच्चे को अच्छी शिक्षा के जरूरत होगी तो आपका ये बड़ा भाई आपके काम आएगा चन्निस आप काम नहीं हैं वो तो केवल वोट की राजनीती कर रहे हैं कह रहे हैं मैं भी S.C. भाईचारे से तुम भी S.C. भाईचारे से मेरे को वोट दो मैं कह रहा हूँ कि मैं आपके परिवार का हिस्सा हूँ मैं पंजाब का भविश्य बनाना चाहता हूँ मैं आपके परिवार का भविश्य बनाना चाहता हूँ इसलिए हम आगमी पार्टी को वोड़ दो दोस्तो मैं आप सब को यही कहना चाहता हूँ आप लोगों ने इतने मौके कॉंग्रिस को दिए इतने मौके अकाली दल को दिए एक मौका एक मौका सब लोग आम आदमी पार्टी को दो मेरा आपको विश्वास है कि आप सारी पार्टियां भूल जाओ गया यहाँ पे नेचम वाले भ भरोसा दिलाना चाहता हूँ कि हमारी सरकार आप लोगों को पक्का भी करेगी और आप लोगों की तंखा भी ठीक करेगी यहाँ पर guest teachers आयों हैं उन लोगों के मैं भरोसा दिलाना चाहता हूँ कि आपकी तंखा भी ठीक करेंगे आपको पक्का भी करेंगे आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया